नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपको आपके चैनल End of Ignorance में दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसा टेकनोलोजी के बारे में जो की हमारे जीवन और दुनिया के कई तरीके पर प्रभाव डाला है और वो टेकनोलोजी है Mobile Network Technology तो दोस्तों वेट किस बात की चलिए स्टार्ट करते हैं Mobile Network Technology यानि Mobile संचार टक्नीकी एक ऐसा सेट आफ टेकनोलोजी और प्रोटकल है जो Mobile Devices जैसे की स्मार्टफोन और टेबलेट और Network Infrastructure के बीच Communication को facilitate करता है इसके कुछ generation होते हैं जैसे की 1st generation, 2nd generation, 3rd generation, 4th generation 5th generation इसे हम ये भी कह सकते हैं 1G, 2G, 3G, 4G, 5G और अभी तो आगे 6th generation भी आने वाला है अब दोस्तों ये जितने generation हैं और जो आगे future में आने वाले हैं Network Capabilities और Performance के लिए एक Significant Step रिप्रेजेंट करते हैं और New Mobile Application जो Mobile में Application हैं और Services के Development के लिए एक Crucial Role भी प्ले करते हैं चलिए थोड़े डिटेल्स में जानते हैं ये सारे generation के बारे में 1G जिसे हम First Generation of Mobile Network Technology बोलते हैं वो 1980s में Introduce की गई थी इस Technology में सरिफ Analog Voice Communication का यूज किया जा सकता था इससे Communication के लिए Analog Radio Signals का इस्तेमाल किया जाता था इस Technology में कोई Data Service अवेलेबल नहीं थी और Calls की Quality काफी पूर थी अब आपके दिमाग में आता होगा कि ये Analog Voice Communication क्या है तो दोस्तो Analog Voice Communication में Voice की Waves का यूज किया जाता था जिससे Communication होती है इसमें Voice को Analog Signal के रुप में Convert किया जाता है और उन Signals को Communication के लिए यूज किया जाता है Analog Voice Communication काफी पुरानी टेकनोलिजी है और इसका यूज आजकल कमी होती है दोस्तों 2G जिसे हम Second Generation केता हैं Market को 1990s में Introduce हुआ इसमें Digital Technology का यूज करके Voice Communication किया जाता था और जितने भी पुराने Analog सिस्टम थे उसको Replace किया गया इसके साथ 2G के Help से Text Messaging और Limited Internet Access जैसे Basic Data Service भी उपलब्थ थी चलते हैं Third Generation को जिसे हम 3G बोलते हैं 3G Networks 2000 के सुरू में ही Introduce हो गया था और यह 2G के Comparable काफी Fast था मतलब यह तेज डाटा स्पीड प्रोवाइड करता था इससे हम Video Calling, Mobile Internet और Mobile TV जैसे Advanced Service को यूज कर सकते थे अब 3G के बाद आती है Fourth Generation जिसे हम 4G Network कहते हैं यह 3G से भी अधिक तेज डाटा स्पीड प्रोवाइड करती थी और इसका Design Data, Intensive Service जैसे High Quality Streaming Video और Online Gaming को Handle करने के लिए क्या गया था यह काफी स्पीड प्रोवाइड करती थी अब 4G के बाद आता है Fifth Generation जो 5G है और यह बहुत ही latest technology है 5G Mobile Network पांच भी जेनरेशन की Mobile Network है और इसमें 4G से भी काफी अधिक तेज डाटा स्पीड ओफर की जाती है इसके साथ ही हमें 5G के help से Self Driving Car और Remote Surgery जैसे नया टेकनोलोजी को Enable करने की potential भी मिलती है 5G बहुत ही Super Fast और Advanced Mobile Network टेकनोलोजी है अब चलते हैं 6G के उपर 6G जिसे हम 6 Generation बोलेंगे यह Development Process में है और इसका गोल यह कहता है कि यह हमें Faster Speed, Low Latency, Higher Capacity and More Reliable Connectivity Comparable to 5G टेकनोलोजी प्रोवाइड करेगा Additionally, 6G Enable करेगा New Application को Access करने के लिए जैसे कि Helographic Communication, Real-Time Telepresence and Advanced Artificial Intelligence दोस्तों अगर हम सारे चीज़ को Summarize करें तो हम यह बोल सकते हैं कि Analog Technology जो 1G यूज़ कर रहा था वो Replaced हो गया 2G के आन से और 2G जो Digital Technology यूज़ कर रहा था Voice Communication के लिए Market को एक Basic Data Service जैसे Text Messaging और Limited Internet Access दे पाया फिर 3G ने तेज़ डाटा को Add किया 4G ने और भी तेज़ डाटा और Video Streaming को Add किया 5G ने Low Latency और नए टेकनोलोजी के Potential को Add किया और दोस्तों सिख जी से हम ये उमीद कर सकते हैं कि ये भी और तेज़ डाटा स्विट मार्केट को लाए और धेर सारे Innovative Application को Implement करें दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो कृप्या इसे लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दिना ना भूले थैंक यू धन्यवाद